हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे example number tenth. Example number tenth जो है आपका वो सेम जो कल हमने आर्टिकल किया था 1.10 उसके ऊपर बेस है, ठीक है। तो देखो इसकी स्टेटमेंट क्या है, स्टेटमेंट क्या है इसकी, आपको क्या गिवन है भाई, अगर आपका argument zero one two three four five है तो उसकी कोरस्पॉन्डिंग जो आपकी एंट्रीज हैं उनकी वैल्यू कितनी है, two nine twenty eight sixty five one twenty six and two seventeen, ठीक है। तो आपको क्या फाइंड आउट करना है, आपको वाई सिक्स फाइंड करना है। कहने का मतलब जब आपका आर्गूमेंट सिक्स हो तो उसके कोरस्पॉन्डिंग जो आपकी एंट्री आएगी वो क्या होगी। तो देखो बच्चों, सबसे पहले लिखो क्या आपका एक्स आपका क्या होता है, आर्गूमेंट। आर्गूमेंट क्या क्या है आपके, zero one two three four और फाइव। आप इसको क्या बोलते हो, A, A plus H, A plus two H, A plus three H, A plus four H और ए प्लस फाइव एच। तो आपको निकालना क्या है, सिक्स पे। सिक्स क्या आएगा आपका, ए प्लस सिक्स एच, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है, ए प्लस सिक्स एच जो आपका आर्ग्यूमेंट है उसके कोरस्पॉन्डिंग एंट्री क्या होगी आपकी। कहने का मतलब Y of A plus six H, ये चीज़ आपको क्या करनी है, फाइंड आउट। अब देखो जो पिछला आर्टिकल हमने किया था उसको आप शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिख सकते हो, उसको आप शॉर्ट फॉर्म में क्या लिख सकते हो भाई कि Y A plus N H is equal to this. जिस जब आप इस एक्सपेंशन को सोल्व करोगे तो वो जो आर्टिकल वाला, वाला रिजल्ट था वही बन जाएगा आपका। तो आपकी ये क्या हो गई इसकी शॉर्ट फॉर्म। अब देखो जो ई ऑपरेटर की प्रॉपर्टी है आपकी वो आप लोग खुद ट्राई करोगे, बहुत इजी है भाई। ई आपका क्या होता है, शिफ्टिंग ऑपरेटर होता है। शिफ्टिंग ऑपरेटर की आपके इसमें बुक में प्रॉपर्टी दे रखी है, बिल्कुल इजी इजी है, छोटी छोटी सी, उनको आप कर लेना, कहीं पे डाउट आए तो पूछ लेना। तो उनमें से जो एक प्रॉपर्टी है, एक रिलेशन है डेल्टा के साथ, वो जो इसका रिलेशन है वो क्या होता है कि ई आपका होता है वन प्लस डेल्टा। तो इसकी जगह पे आप क्या कर सकते हो, इसकी वैल्यू पुट कर सकते हो। इसका मतलब Y A plus N H is equal to कितना आएगा, E raise to power N Y of A. अब आपको क्या निकालना है, ए प्लस सिक्स एच के कोरस्पॉन्डिंग आपको एंट्री निकालनी है ये वाली। तो इसका मतलब आपका एन की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, सिक्स। कहने का मतलब वाई ऑफ सिक्स कितना आ जाएगा आपका, ई यहाँ पे एन की जगह पे सिक्स और वाई ऑफ ए, ठीक है। ए कितना है आपका, जीरो। ए कितना है बच्चों यहाँ पे, जीरो। तो कहने का मतलब आपको निकालना है ई सिक्स वाई जीरो। इस ई को क्या लिख सकते हो, वन प्लस डेल्टा इसकी पावर सिक्स वाई जीरो। अब देखो इसको आप एक्सपेंड कर सकते हो, बाइनोमियल एक्सपेंशन क्या होती है, बाइनोमियल एक्सपेंशन लगाओ इसके ऊपर, क्या आएगी, बाइनोमियल एक्सपेंशन क्या आ जाएगी भाई इसकी, एन सी जीरो, एन कितना है आपका सिक्स, यानी कि सिक्स सी जीरो और वन की पावर एन इंटू डेल्टा की पावर जीरो, ठीक है, प्लस एन सी वन और इस वन की पावर एन माइनस वन और डेल्टा की पावर वन। देखो बच्चों वन की तो चाहे कितनी भी पावर करो क्या आएगी हमेशा वन, तो कैलकुलेशन ज़्यादा बड़ी ना हो, ज़्यादा दिखने में कॉम्प्लिकेटेड सा ना लगे, इसके लिए हम इसको क्या कर देंगे, स्किप कर देंगे। तो जो नेक्स्ट स्टेप आएगा आपका वो क्या आएगा, six C two del square plus six C three del cube plus six C four del four plus six C five del five plus six C six del six और साथ में क्या है इसका वाई नोट। अब क्या करो, इस वाई नोट को इसके ऊपर ऑपरेट कर दो तो क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू क्या आएगी भाई सिक्स सी वन। इन सबको आप कैलकुलेट करना, ये तो कोफिशिएंट है, इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। क्या है आपका एन सी आर, क्या होता है आपका N factorial upon N minus R factorial और सी फैक्टोरियल। ये वाला फॉर्मूला यूज करके आप इनको एक्सपेंड कर सकते हो, six C two six C three इन सबको, ठीक है। तो कर लेना इसको। तो कितना आएगा देखो, डेल डेल की वैल्यू जब जीरो करोगे तो क्या आएगा आपका वन आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ सिर्फ क्या आएगा आपका Y zero plus six C one del Y zero plus six C two six C two और del square Y naught plus six C three del cube, del cube के साथ क्या हो जाएगा ऑपरेट आपका Y naught plus six C four del four Y naught plus six C five. ये आपका क्या बन जाएगा, जब आप इस पूरे के ऊपर वाई नोट को क्या करोगे, ऑपरेट करोगे तो कितना आ जाएगा ये six C six del raise to power six Y six. ठीक है भाई, यहाँ तक कोई डाउट। अब देखो आपको क्या चाहिए अब इसको सोल्व करने के लिए, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू, इसकी, इन सब की वैल्यू चाहिए। और ये आपके पास क्या है, ये तो क्या है भाई फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस, ये क्या है आपके पास सेकंड फॉरवर्ड डिफरेंस, और नोट लगा रखा है, इस जीरो लगा रखा है, इसका मतलब लीडिंग वाला, कहने का मतलब ये तो आपका क्या है फर्स्ट लीडिंग फॉरवर्ड डिफरेंस, ये क्या है आपका second, second forward leading difference, ये आपका क्या बन जाएगा थर्ड फॉरवर्ड डिफरेंस किसका, लीडिंग वाला। ठीक है, तो इनको आप कैलकुलेट करोगे, इनको कैलकुलेट कैसे करोगे बच्चों, टेबल की हेल्प से। तो चलो टेबल बनाते हैं इसकी। देखो बच्चों, आपके आर्ग्यूमेंट ये सारे दे रखे हैं और इसके कोरस्पॉन्डिंग एंट्रीज आपकी ये हैं। आपको क्या निकालना है, del Y A. Del Y A कहने का मतलब क्या होगा, फॉरवर्ड डिफरेंस है, फॉरवर्ड डिफरेंस है तो क्या करोगे, यहाँ पे आपके पास क्या आएगा डेल वाई ए, वो कितना आ जाएगा आपका, ए तो आपका जीरो है तो ये कितना आ जाएगा आपका, इस वाई वन में से क्या सब्ट्रैक्ट कर दोगे ये वाला, तो कितना आ जाएगा आपका सेवन। अब यहाँ पे क्या आएगा, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे, क्यों, क्योंकि फॉरवर्ड निकाल रहे हो यहाँ पे, तो ट्वेंटी एट में से नाइन सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आएगा नाइनटीन। अब इन दोनों का करो सब्ट्रैक्शन, वो कितना आएगा आपका थर्टी सेवन।
इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करोगे वो कितना आएगा आपका सिक्सटी वन। इन दोनों का जब सब्ट्रैक्शन करोगे वो कितना आएगा आपका नाइन्टी वन। तो ये तो आ गया आपके फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंसेज। तो लीडिंग वाला कौन सा है भाई, लीडिंग है आपका ये। फॉरवर्ड में लीडिंग आएंगे ये ऊपर वाले और बैकवर्ड में होते हैं नीचे वाले, ठीक है। अब देखो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करो, इन दोनों का करो, इन दोनों का करो और इन दोनों का करो, कितना आएगा आपके पास सेकंड वाला। इन दोनों का करोगे तो आएगा twelve, eighteen, twenty four, thirty, ठीक है। अब देखो इन दोनों का, इन दोनों का और इन दोनों का, ये कितना आ जाएगा आपके पास सिक्स सिक्स सिक्स। अब फर्दर जब आप कैलकुलेट करोगे तो वो कितना आएगा जीरो जीरो। आगे आप कुछ भी निकाल लो, सारे के सारे आपके पास क्या हो जाएंगे, फिफ्थ ऑर्डर भी सिक्स्थ ऑर्डर भी सारे क्या आ जाएंगे जीरो। और लीडिंग कौन से हैं आपके, क्योंकि फॉरवर्ड निकाल रहे हो तो लीडिंग वाले आपके क्या हैं ये, ठीक है। ये आपकी बन गई फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल। अब देखो आपको तो किस किस की वैल्यू चाहिए थी, इन सब की वैल्यू चाहिए थी, Y A, del Y A, del square Y A zero, इन सब की वैल्यू क्या करोगे आप, यहाँ से इस यहाँ से आप इनकी वैल्यू क्या कर दोगे, पुट कर दोगे और सोल्व कर लोगे, ठीक है। तो वो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी वाई सिक्स की, ठीक है भाई। आया समझ में, कहीं पे कोई डाउट? सिमिलरली इसका जो सेकंड पार्ट है इसमें आपको क्या कैलकुलेट करना है, एक तो आपको निकालनी थी किसकी वैल्यू वाई सिक्स की, दूसरी आपको निकालनी है value y of minus one की, वाई माइनस वन की। अब देखो बच्चों वाई माइनस वन की वैल्यू निकालोगे, इसके लिए किसी का किसका यूज करोगे, वही रिलेशन। कौन सा रिलेशन कि y A plus N H की वैल्यू कितनी होगी आपकी ई एन वाई ए, ठीक है। तो जब आप वाई सिक्स निकाला उसकी वैल्यू कितनी आई थी आपकी ई सिक्स वाई ए, यहाँ पे जो वैल्यू थी वो यहाँ थी। जब आप y माइनस वन निकालोगे तो वो कितना आ जाएगा आपका E minus one Y A, ठीक है। अब देखो ई की वैल्यू क्या बताई थी मैंने, ई आपका होता है क्या वन प्लस डेल्टा, कर दो इसके अंदर वैल्यू पुट, कितना आ जाएगा one plus delta power minus one Y A. अब ये भी क्या बन जाएगी आपकी बाइनोमियल एक्सपेंशन, इससे इसको क्या करोगे एक्सपेंड, तो कितना आ जाएगा आपका ये one minus delta plus del square minus del cube plus del four minus del five plus del six up to so on, और साथ में क्या है आपका वाई ए, ए आपका क्या है यहाँ पे जीरो, तो यानी कि वाई नोट, ठीक है। ये आपने क्या निकाल दी एक्सपेंशन। सिमिलरली जो पीछे ये वाला पार्ट किया था इसके अकॉर्डिंग वाई नोट को इसके साथ ऑपरेट करोगे, ये सारी चीज़ें आपने कैलकुलेट कर ही रखी हैं और इसके अंदर क्या करोगे पुट करोगे, सोल्व करोगे तो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी माई वाई माइनस वन की, ठीक है भाई। इसी के साथ जो आगे एग्जाम्पल हैं ये भी सारे इसी टाइप के हैं, दो या तीन बचे हुए हैं ये, इन सबको भी ट्राई करोगे और साथ में जो एक्सरसाइज है वन पॉइंट वन उसको भी करोगे। कहीं पे कोई डाउट आए तो पूछ लेना, आपके पास कल का टाइम है, परसों आप एक्सरसाइज को सोल्व करके इसकी पिक भेजोगे मेरे पास, ठीक है।